नमस्कार, क्या हाल चाल है? सब ठीक है? बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। अपनों और अपने को ख्याल रखो। और जब टाइम मिले तो वीडियो ज़रूर देखो। देसी देख, बिगर ब्रेक और बगैर लाग लपेट, बिल्कुल देसी अंदाज में। हमारे साथ मौजूद हैं प्रोफेसर, कट्टर हिंदू प्रोफेसर प्रोफेसर अरुणेश यादव। अब आप समझ गए होंगे। तो प्रोफेसर साहब, स्वागत है।
जी बहुत बहुत धन्यवाद साहब।
तो सबसे पहले तो प्रोफेसर साहब, जनता को बहुत बहुत बधाई, क्योंकि बसपा सुप्रीमो बहन मायावती ने आकाश आनंद को दोबारा वापस ले लियो है और ज़िम्मेदारी भी दे दी है।
देखो साहब, हम तो आपसे उसी समय कह रहे थे कि जो यूपी की जनता है और ख़ास तौर से बहुजन समाज, जब बहन जी ने ये फैसला लिया था, हालाँकि हमारा तो देखो उनसे कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि उनका अपना पार्टी का अंदरूनी मामला है। कई बार लोग कहते हैं ना कि भाई तुम तो यार इंडिया गठबंधन के कांग्रेस के हो, तुम क्यों बसपा के मामले में टांग डाल रहे हो? लेकिन हमारा ये मानना है, पहले मैं बहुजन समाज से हूँ, तो बहुजन समाज की जो सबसे बड़ी नेता है बहन जी, तो बहन जी ने जब ये फैसला लिया आकाश आनंद जी वाला, तो इससे बहुजन समाज का जो युवा वर्ग है, जो पढ़ा लिखा युवा है, ये खासा हतोत्साहित हुआ। और उसके बाद आप देखो जो ये एक रिदम बना था bsp का शुरू के तीन राउंड के चुनाव में, वो रिदम आगे टूट गया और उसका खामियाजा कहीं ना कहीं बसपा को और बसपा के साथ बहुजन समाज को देखने को मिला। अगर आकाश आनंद सातों चरण तक उसी बुलंदी से सरकार से सवाल करते तो मैं आपको लिख के दे रहा हूं, हर चरण पे दस सीटें कम हुई थी बीजेपी की। तो ये आंकड़ा जो है ना, आपके दर्शकों को बता रहा हूं, ये आंकड़ा 200 पे रह जाता। जो 240 है ना बीजेपी, ये आंकड़ा 200 पे रह जाता भाई साहब। लेकिन चलो देर आए दुरुस्त आए, अब आकाश आनंद को जो है उत्तराखंड का प्रभार दिया है और मैं ये चाह रहा हूं कि अब उन्हें फुल फ्लैश जो है प्रभार देना चाहिए बसपा सुप्रीमो को, और अहम जिम्मेदारी देनी चाहिए। और साथ में ही जो बसपा के प्रवक्ता हैं इनको भी टीवी चैनलों पे बैठाना फिर से शुरू करना चाहिए, क्योंकि वो चीज़ भी बंद हो गई है। ये भी आपके दर्शकों को जानना बहुत ज़रूरी है कि जब तक आपकी आवाज़ टीवी के माध्यम से, भले ही टीवी गलत दिखा रही हो, लेकिन कम से कम दो मिनट पाँच मिनट आपका प्रवक्ता अगर बोलेगा तो उस समय आपके समाज की आवाज़ और आपकी पार्टी की आवाज़ वहां पहुंचाएगा। तो वो काम भी जो है बसपा सुप्रीमो
और समाज के लोग कहीं ना कहीं उससे प्रेरित होंगे, देखेंगे और कनेक्ट होंगे।
कनेक्ट होंगे, कनेक्ट होंगे, कनेक्ट होंगे भाई, पार्टी की बात पहुंचेगी। अब आप देखो साहब, इस समय कांग्रेस का प्रवक्ता बैठता है, समाजवादी पार्टी का बैठता है, आरजेडी का बैठता है, जबकि वो छोटी-छोटी पार्टी एलजेपी, जो चिराग पासवान वाली, उनके भी प्रवक्ता बैठ रहे हैं।
हाँ छोटी छोटी पार्टी के बैठे हैं, लेकिन बस राष्ट्रीय पार्टी के
और बसपा राष्ट्रीय पार्टी है, तीसरे नंबर की राष्ट्रीय पार्टी, उसका प्रवक्ता नहीं बैठ रहा। भाई साहब बताओ कितनी गलत बात है। तो मैं आपसे निवेदन करूँगा कि आप अपने चैनल के माध्यम से बसपा सुप्रीमो तक, क्योंकि मुझे मालूम है कि आपका जो चैनल है ना, वो बसपा सुप्रीमो तक वो जो है वहाँ बात खबर पहुँच जाए भाई।
अच्छा।
देखो आपके चैनल के माध्यम से ही जो खबर गई थी आकाश आनंद जी वाली।
ना बिल्कुल देखियो, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। देखो ये बात बिल्कुल सही है, प्रोफेसर साहब ने एक बात रखी है और बात ये रखी है कि जो बसपा की प्रवक्ता जो भी हैं, अगर नहीं है तो नियुक्ति होनी चाहिए और वो चैनल पर बैठने चाहिए। अगर वो चैनल पर बैठेंगे तो बात करेंगे, पार्टी की बात करेंगे, बहन जी की बात करेंगे, समाज की बात करेंगे और समाज कहीं ना कहीं उनसे कनेक्ट होगा। तो ये बात बिल्कुल सही है, ऐसा होना चाहिए और कहीं ना कहीं ये बात बिल्कुल ऊपर तक जाएगी और यहाँ पे उम्मीद है कि यहाँ पे कछु ना कछु संज्ञान लियो जाए।
देखो इसमें एक बात और है, क्योंकि जो हमारा युवा है वो अब बसपा की विचारधारा से जो कनेक्टिविटी है वो टूट रही है। तो प्रवक्ता जब लगातार चैनलों पे आएगा तो वो कनेक्टिविटी बन जाएगी। और समाज में जहाँ भी बहुजन समाज के लोगों के साथ जातियाँ हो रही हैं तो वो प्रवक्ता उस बात को उठाएगा टीवी पे, उठाएगा तो बराबर वो चीज़ें आएंगी। भाई केवल बहन जी के ऊपर और भी काम है ना, तो वो बहन जी सारी जिम्मेदारी लें तो ये भी मैं उचित नहीं मानता।
अच्छा बहन जी ने अब जो उपचुनाव होने हैं उनकी तैयारी शुरू कर दी है और उन तैयारी में मजबूती के साथ, हालांकि अब तो पहले कभी भी उपचुनाव bsp ने नहीं लड़े, ये ये पहली बार है कि हाँ ये पहली बार है कि बसपा जो है पहली बार उपचुनाव लड़ेगी।
कभी उपचुनाव नहीं लड़े, ये भी एक पॉजिटिव संकेत है, ये मतलब बहुत अच्छे संकेत है। हम जो है हमारा इंडिया गठबंधन इस पहल का स्वागत करता है। व्यक्तिगत रूप से मैं बड़ा खुश हूँ, प्रफुल्लित हूँ कि बसपा उपचुनाव लड़ रही है। और हम तो ये कह रहे हैं कि जितने भी उपचुनाव हों, चाहे वो विधायकी के हों या सांसदी वाले हों, सारे उपचुनाव बसपा को लड़ने चाहिए और पूरी मजबूती के साथ लड़ने चाहिए। और साथ ही जो बहन जी ने आज ट्वीट किया है, जो एक बहुजन समाज के एक दलित के साथ जो हिंसा हुई है, तो उस तरीके से हम ये कह रहे हैं कि जो बसपा के और कार्यकर्ता हैं तो इनको भी जैसे अभी आवाज़ उठानी चाहिए।
आवाज़ उठानी चाहिए।
जैसे अलीगढ़ में अभी एक दुर्घटना हुई थी, तीन दिन पहले की बात है, तो उसमें हमें देख के बड़ा अच्छा लगा कि सपा और बसपा के कार्यकर्ता एक साथ मिलके उन्होंने बीजेपी के कार्यकर्ताओं की धुलाई की। जो एक मुस्लिम के साथ लिंचिंग हुई थी तो उसमें बसपा के भी कार्यकर्ता वहां पहुंचे और सपा के भी पहुंचे। और छोटा सा मामला था, लेकिन बीजेपी के कुछ गुंडों ने, कुछ असामाजिक तत्वों ने उस मुस्लिम को मार मार के उसकी लिंचिंग कर दी। तो उसके बाद जब सपा और बसपा के कार्यकर्ताओं ने चक्का जाम किया, तब जाके उनकी गिरफ्तारी हुई है। तो अगर कार्यकर्ता जमीन पे रहेगा, नेता जमीन पे रहेगा, तो बहुजन समाज के साथ अत्याचार नहीं होगा, और अत्याचार हो गया तो उसको इंसाफ जरूर मिलेगा।
मतलब नहीं हो। अच्छा प्रोफेसर साहब, अब बात थोड़ी सी पेपर लीक की भी कर लीजिए कि दगादक दगादक पेपर लीक है रहे हैं, बालक पढ़ रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, घर वाले पैसा लगा रहे हैं, एक एक पैसा अपने पेट काट काट के जोड़ रहे हैं और फिर खून पसीना की मेहनत की कमाई को बालक पर लगा रहे हैं और बालक को मनोबल भी टूट रहा परिवार को मनोबल भी टूट रहा और बालक जो है हताश है, परेशान है, निराश है।
हम्म। खून पसीने की, खून पसीने। देखो साहब, जो ये हो रहा है ये बीजेपी आरएसएस वाले लोग करा रहे हैं, मनवादी विचारधारा वाले लोग। ये ये नहीं चाह रहे कि जो दलित का बच्चा है, पिछड़ों का बच्चा है, शोषित का बच्चा है, गरीब का बच्चा है, ये सरकारी पढ़ाई कर ले। अब यूजीसी नेट पीएचडी ये नहीं चाहते एससी एसटी ओबीसी का बच्चा डॉक्टर बन जाए। इनके कलेजे पे सांप लौटते हैं साहब कि दलित का बच्चा जो आज से सौ साल पहले हमारी जूतियाँ साफ करता था, अब वो डॉक्टर बनेगा साहब, पीएचडी करेगा, शोध करेगा। नी, नीट की परीक्षा इसमें एमबीबीएस करता है बच्चा, तो ये भी इनके साथ दिक्कत है कि भैया एक पढ़ा लिखा डॉक्टर आएगा वो इलाज करेगा सबका। कहाँ साहब वो समाज का मैला उठाता था। आईएएस बनेगा साहब, पीसीएस बनेगा साहब। तो ये जो है मनवादी विचारधारा वाले ये एक षड्यंत्र रच रहे हैं। धर्मेंद्र प्रधान कौन है? धर्मेंद्र प्रधान भी तो आरएसएस से जुड़े हुए हैं, चाहे अश्विनी वैष्णव हो, आरएसएस के ही तो जुड़े हुए हैं, वहीं की फैक्ट्री से तो सारे लोग निकले हैं। और आरएसएस की फैक्ट्री में, जो संघ की फैक्ट्री है, उसमें क्या सिखाया जाता है? उसमें यही सिखाते हैं कि जो एससी एसटी ओबीसी के लोग हैं इनको आप मुख्य धारा में मत आने दो। अब बताओ भाई, वो नीतीश जी और लालू जी की पार्टी जब एक साथ थी बिहार में, तो जातिगत जनगणना हुई, उसके बाद पैंसठ परसेंट आरक्षण मिला S C S T O B C को, नौकरी में फायदा मिला, डका तक जो है तीन लाख नौकरियाँ बिहार में बटी और पूरे देश में के जो S C S T O B C के पैंसठ परसेंट युवा वहाँ लग गए। अब साहब वहाँ कोर्ट ने फैसला दे दिया कि वो आरक्षण को हम जो है खत्म करेंगे। तो अब ये बताओ इससे किसे नुकसान है? मैं आपके दर्शक से पूछना चाह रहा हूँ, और ये किसने करवाया है?
भाई सीधा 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 इसमें तो
बीजेपी के लोगों ने ही तो करवाया है। अब सम्राट चौधरी उसका विरोध कर रहे, चूँकि सम्राट चौधरी, आपको दर्शकों को बता दूँ, बीजेपी के ही नेता हैं, उप मुख्यमंत्री हैं, लेकिन पिछड़े समाज से हैं। हालाँकि हमारी विचारधारा उनसे अलग है, लेकिन फिर भी हम उनकी तारीफ कर रहे हैं कि बहुत बड़ा कलेजा दिखाया। हो सकता है उन्हें पार्टी पद से भी हटा दे, लेकिन बीजेपी के लोगों ने जो नीतीश जी और जो लालू जी की पार्टी ने एक साथ मिलकर पैंसठ परसेंट आरक्षण दिया था, उस पे छुरी और चाकू और तलवार चला दी साहब। अब सोचो अगर इंडिया गठबंधन की सरकार आ जाती तो कहीं ना कहीं पूरे देश में ये आरक्षण की व्यवस्था लग जाती और इससे कितने दलित और पिछड़ों को बच्चों को फायदा होता। अब आप अंदाजा लगा के देखो, और बीजेपी क्या साजिश कर रही। अच्छा, आपके चैनल के माध्यम से एक ब्रेकिंग न्यूज और देना चाह रहा हूं मैं। अब झारखंड में भी जो वहां पे चंपाई सोरेन साहब आदिवासी समाज से आते हैं, वो मुख्यमंत्री हैं क्योंकि हेमंत सोरेन जी जेल में हैं, तो उन्होंने भी ऐलान कर दिया है कि वहां भी जातिगत जनगणना होगी।
जनगणना होगी।
और अब जहाँ जहाँ भी विपक्ष की सरकार है, इंडिया गठबंधन की सरकार है, एक एक करके सब जगह जातिगत जनगणना होगी और उससे फ़ायदा किसे मिलेगा? दलित, शोषित और वंचित समाज को, जो मुख्य धारा से दूर है।
तो स्पष्ट तौर पे प्रोफेसर साहब को कहना है और ये बात कहीं ना कहीं तक सही भी है कि जो शोषित, वंचित और दलित समाज के लोग हैं, बहुजन समाज के लोग हैं, वो कहीं ना कहीं आगे आएँगे। जाति जनगणना जगह जगह जहाँ इंडिया गठबंधन की सरकार है, वहाँ है रही है और आने वाले समय में है सके कि पासों कोई पलट जा, इंडिया गठबंधन की सरकार कैसे भी बन जा तो इन्हें भी देखने को एक मौका मिल जाओ। हालाँकि सबसे बड़ी खुशी यह बात की है कि बसपा सुप्रीमो बहन मायावती ने आकाश आनंद को दोबारा वापस ले लिया है। अब वो पार्टी में दोबारा सक्रिय रहेंगे और अपनी बात को रखेंगे और जो युवा है बहुजन समाज को वो कहीं ना कहीं टकटकी लगा के आकाश आनंद की तरफ़ वो देख रहा नई वीडियो में फिर आपसे रूबरू होंगे जब तक के नहीं है देसी देख, बगैर ब्रेक और बगैर लाग लपेट, बिल्कुल देसी अंदाज में। बहुत बहुत धन्यवाद।
जी बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।
नमस्कार।